Hi everyone, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my new vlog Ramzan special vlogs. जी तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और मज़े में होंगे। जी तो आजकल जो रोज़े हैं वो बड़े ही मज़े के और ठंडे ठंडे हो रहे हैं क्योंकि मौसम वो बहुत ही अच्छा है और सारे पाकिस्तान में कहीं बारिशें हैं, कहीं मौसम अच्छा है, कोई मतलब बड़े मज़े के रोज़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी तो उम्मीद है तो आपके भी रोज़े बहुत ही अच्छे जा रहे होंगे। तो यहाँ पे आज हम अपने व्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं और यहाँ पे मैं जो है वो ज़ोहर की नमाज़ अदा कर चुकी हूँ, कुरान भी पढ़ चुकी हूँ। यहाँ पे मैं बच्चों को जो है वो उठा के उनको मैंने भेज दिया है। उन्होंने खाना मतलब नाश्ता हल्का फुल्का कर लिया था, इतना ख़ास कुछ खाते नहीं हैं। यहाँ पे अर्शमान को मैं उठा रही थी। इनका इनके काम देखो अर्शमान के, सुबह नमाज़ के बाद, फजर की नमाज़ के बाद ये गेम खेल रहा था कंप्यूटर पे। सोते सोते इसको टाइम बहुत लगा है, इसने नाइटी भी नहीं चेंज की, ऐसे सो गए। और इसके पॉकेट से ये देखिए क्या निकल रहा है। बच्चे जो है वो हेयर कटिंग करवाने जा रहे हैं, करवाने जा रहे हैं नहीं, करवाने चले गए हैं अपने फादर के साथ। जी तो यहाँ पे मैं अर्शमान को भी उठा रही थी और अफ्तार की तैयारी भी साथ साथ हो रही थी मेरी। यहाँ पे मैंने फ्रूट चाट बना ली थी और यहाँ पे और चल रही है दही भल्ले की जो वो तैयारी, वो मैं बनाऊँगी अपने स्टाइल से। बहुत इजी बनते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त अच्छे बनते हैं और बहुत मज़े के होते हैं और जल्दी झटपट बन जाते हैं।
जी तो आप सोच रहे होंगे कि बच्चों की मैंने अभी हेयर कटिंग क्यों करवाई,
ईद पे करवा लेती, लेकिन मैंने इसलिए करवाई कि मेरे बच्चों के जो हेयर जो है वो काफ़ी लंबे हो गए थे, तो काफ़ी उनको तंग कर रहे थे, आँख में जा रहे थे और जो है वो कान में जा रहे थे, तो इसलिए वो तंग हो रहे थे काफ़ी। तो मैंने कहा थोड़ी सेटिंग करवा लेते हैं, तो इसलिए मैंने उनको जो है वो हेयर कटिंग के लिए भेज दिया है। और उसके बाद में मेरी जो है वो अफ्तारी की तैयारियाँ चल रही हैं। दिन जो है वो काफ़ी छोटे हो गए हैं, जल्दी जल्दी टाइम गुजर जाता है, पता ही नहीं चलता, और काम में तो और भी ज़्यादा पता नहीं चलता। तो वही है बस, अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े तो बहुत अच्छे जा रहे हैं, बहुत ठंडे और पता ही नहीं चलता रोज़े का। और जी मेरे वाईटी चैनल पे मतलब यूट्यूब यूट्यूब चैनल पे मेरा जो है वो काफ़ी टाइम ते पे एक प्रॉब्लम चल रहा है व्यूज़ का। व्यूज़ मेरे काफ़ी डाउन होते जा रहे हैं, पता नहीं मेरे चैनल में सेटिंग में कोई प्रॉब्लम है या ऊपर से कोई प्रॉब्लम है। तो मैंने कंप्लेन भी करवाई है एक दो बार और इंशाल्लाह मैं आगे भी करवाऊँगी। तो please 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 YT आ, मैं स्पेशल उनको रिक्वेस्ट करती हूँ कि ऐसा ना करें, हम बहुत मेहनत करते हैं तो व्यूज़ का जो भी प्रॉब्लम है वो हल हो जाए तो बहुत अच्छा है। कभी व्यू व्यूज़ का प्रॉब्लम होता है तो कभी कमेंट बंद हो जाते हैं। तो खैर एनीवेज में मैंने काफ़ी लोगों से बात की तो उन्होंने यही कहा कि ये प्रॉब्लम्स होते हैं कभी कभार, तो इसलिए शायद मेरे चैनल पे अभी यही चल रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह Instagram और Tiktok पे तो मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और ये यहाँ पे भी मुझे मिल रहा था, लेकिन काफ़ी जो है वो मेरे मेरे जो सब्सक्राइबर है उन्होंने Instagram पे मुझे जो है वो मैसेज भी किया था कि आपका जो नोटिफिकेशन ही नहीं आ रहा हमारे पास। अब पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, अगर किसी को पता हो तो मुझे प्लीज़ बता दें कि ये जो प्रॉब्लम है उनका क्या हल है, क्या इनका मैं कर सकती हूँ, तो इंशाल्लाह ये भी प्रॉब्लम हमारा हल हो जाएगा। तो यहीं पे मैं अपने बच्चे की, छोटे की, अरहान की मैं फीडर भी वॉश कर रही थी। तो मैं, मैं बच्चों का वेट कर रही थी कि वो आ जाए कि मैं उनको वॉश करके उनको फ्रेश करके सारा कपड़े वगैरह चेंज करके फिर मैं जो है IFTARI का टाइम हो जाएगा तो फिर मैं नीचे चली जाऊंगी। तो मैं उनका भी वेट कर रही थी, तो साथ में मैं काम भी कर रही थी अपना। यहाँ पे मेरे सारे काम अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं, बच्चों को मैंने तैयार कर दिया है और यहाँ पे IFTARI का टाइम हो गया है, मैं जा रही हूँ नीचे IFTARI करने। तो आप भी चले हमारे साथ, चले चलते हैं। चले जी आ जाए सब साथ में IFTARI करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं जी। यहाँ पे हमारा जो है वो रोज़ा खुल चुका है और यहाँ पे हमारी IFTARI हो रही है। ये है फ़ाइनल दही भल्ले की जो है वो फाइनल लुक, ये मेरे बन चुके थे। यहाँ देखिए आजकल के बच्चे और ये Hair स्टाइल जो उसने कटिंग करवाया है वो ख़ुद उसने करवाया है। ये आजकल के बच्चे हैं, उन्होंने ख़ुद इसने अरशा ने कटिंग करवाई थी। और ये मेरा छोटू, इसने इसकी भी कटिंग हुई है। और IFTARI के बाद मगरिब की नमाज़ अदा की, उसके बाद चाय वगैरह पी सबने। और बच्चे यहाँ पे वो जो जिनकी IFTARI रह गई वो IFTARI करें और बाकी जो है वो खेल रहे हैं, मस्तियाँ चल रही हैं उनकी। यहाँ पे चल रही है फ़हद मुस्तफ़ा की ओवर एक्टिंग। ये बदतमीज़ बच्चा है, इसने आइसक्रीम खाई है और उसको फिर से पॉपकॉर्न चाहिए। और इस बदतमीज़ बच्चे का नाम क्या है आप खुद बताएं, आपका नाम क्या है बताएं, क्या नाम है आपका? अच्छा ये जी, ये भी ब्लॉगिंग करता है। जी जी, ये भी ब्लॉगिंग करता है। यहाँ पे मैं ऊपर आ गई थी और यहाँ पे मैं नमाज इशा और तरावीह अदा कर रही थी। उसके बाद मैं बच्चों को जो है वो ज़बरदस्ती जो भी होगा खाना वो मैं खिलाऊंगी, क्योंकि ज़बरदस्ती करना पड़ता है, वैसे तो ये खाती नहीं है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने नमाज़ अदा कर ली है और यहाँ पे मैं बना रही हूँ बच्चों का खाना। उसके बाद मैं करूँगी sehri की तैयारी। Sehri के लिए स्वीट में जो है वो जल्दी बना लेती हूँ ताकि वो इजीली ठंडा हो जाए और जम जाए, तो इसलिए मैं पहले स्वीट बनाती हूँ और उसके बाद मैं बाकी काम करती हूँ।
क्या खाना है आपको?
यो खाना है।
यो खाना है, यो खाना है। <laughs> ओके, ओपन your mouth.
आ आ मम्मा मुझे खाना। आ।
जी तो आप कोशिश करें कि ramzan में आप जो है फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ साथ आप नफली जो नमाज़ है हम पे जो वो भी अदा करें, उनका भी जो आपको ramzan ramzan में उनका भी सवाब हमें जो है वो फ़र्ज़ के नमाज़ के बराबर ही मिलता है। तो आप कोशिश किया करें जो नफली नमाज़ें हैं वो भी अदा करें, क्योंकि ramzan का जो मंथ है वो स्पेशली इबादत के लिए ही और हमें मिलता मिलता है जी। तो और उसके अलावा कुरान शरीफ का जो हमें कुरान शरीफ ज़्यादा से ज़्यादा हमें पढ़ना चाहिए और हमें जो है बाकी जो भी हम पढ़ते हैं वज़ाइफ़ वगैरह उनको छोड़कर हमें कुरान शरीफ का ज़्यादा ज़िक्र हमने सुना है कि ramzan में है, जितना हो सके हम हमें कुरान शरीफ पढ़ना चाहिए। और अपने जो हमारे अपने जो है जो इस दुनिया में अब नहीं है उनको हमें वो कुरान पढ़ के जो हमारे अज़ीज़ करीब नहीं है इस दुनिया में इसको हमें सवाब पहुँचाना चाहिए। तो इसलिए जितना हो सके आपसे आप जो है वो कुरान शरीफ पढ़े जी। तो ये तो सबको पता ही होगा, फिर भी अक्सर स्वीट बनाती हूँ तो मुझसे गुठलियाँ ज़रूर बनती है, हर चीज़ में नहीं किसी किसी में, तो फिर वो उस गुठलियों से पीछा छुड़ाने का उसको कैसे मैं रिमूव करूँ, कैसे मैं उस चीज़ से सही करूँ, कितना भी हिलाऊँ कितना भी करूँ लेकिन गुठलियाँ बनती है। तो मैं उसको इस तरीके से इस तरीके से निकाल देती हूँ, फिर जो है मेरी गुठलियाँ होती नहीं है। ये जादू है, आप भी करके देखिएगा जी। अक्सर निहारी बनाते हैं या कुछ भी ऐसी चीज़ जिससे आपकी गुठलियाँ बन जाती है और फिर वो आप किसी भी कैसे भी मतलब आप चला ले, आप अपना चम्मच कुछ भी वो नहीं सही होती, तो ये तरीका बेस्ट है, आप करके देखिएगा। मैं यही करती हूँ। और जब भी मैं sehri की तैयारी करती हूँ, ये मेरे बर्तन बर्तन मेरे इतने होते हैं कि बस आप पूछे ही नहीं, सारा दिन मेरे बर्तन ही होते हैं। अच्छा जी, मैं जब भी sehri की तैयारी करती हूँ तो फिर मैं जो है वो नात चला लेती हूँ, वो मैं सुनती हूँ, फिर वो मेरे बच्चे भी मुझसे सीखे, फिर वो वो भी यहाँ पे वही सुन रहे हैं। अच्छा ये जो मेरा छोटू है वो अरशान को देख देख कर वैसा ही करा है जैसे अरशान करा है। तो वो यहाँ पे नात चल रहे थे और मैं साथ में अपनी sehri की तैयारी भी कर रही थी, दोनों काम साथ ही साथ चल रहे थे। तो देखिए बच्चे भी देख रहे हैं, ये चीज़ें आपको चलानी चाहिए, आपको अपने बच्चों को भी हमें जो है वो सिखाना चाहिए। बाकी तो सारा टाइम ये बस हमारे बच्चे जो है वो गेम्स के सॉन्ग्स के ड्रामे वगैरह तो देखते रहते हैं, लेकिन उनके साथ साथ इस ramzan में हमें जो है ramzan में तो नहीं, हर मंथ हमें उनको ये भी ramzan में नहीं हमें अपने बच्चों को सिखाना चाहिए इस्लाम क्या है, इस्लाम की रूल्स क्या है, जो भी बातें हैं वो सारे हमें बच्चों के आगे ही।
Arshman जी, आप क्या कर रहे हैं? कुछ हमें बताना पसंद करेंगे?
ओ आप गेम खेल रहे वाओ।
तो बाकी यहाँ पे जो रह गई थी वही sehri की तैयारी मैं कर रही हूँ। यहाँ पे मैं अंडे जो है वो उबाल रही हूँ और उनको फिर मैं फ्राई करूँगी और झटपट से मेरी ये रेसिपी मतलब मेरी ये डिश जो है वो तैयार हो जाएगी। उसके बाद मैं गरम गरम रोटियाँ निकालूंगी और उसके बाद हो जाएगा sehri का टाइम। फिर हम sehri करेंगे मज़े वाली। तो जी ये जो अंडे वाली रेसिपी है ये मैं पहले दे चुकी हूँ आपको। ये मेरे जो लास्ट ये झटपट और मिनटों में बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको इस रेसिपी में इंटरेस्ट है तो आप आई बटन को ऊपर क्लिक कीजिए, आपको ये रेसिपी मिल जाएंगी डिटेल में। जी तो फिर यहाँ पे हमारी हो रही है sehri और उसके बाद हम अपने व्लॉग की यहीं पे एंड करते हैं। मैं मुझे दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ में शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।